Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, राजस्थान के अंदर लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड और लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड की तैयारी करने वाले उन तमाम विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों। जैसा कि आप सभी को पता है कि राजस्थान सेकंड ग्रेड और राजस्थान थर्ड ग्रेड को फाइनेंशियल डिपार्टमेंट से स्वीकृति मिल चुकी है। अब जल्द आने वाले कुछ ही दिनों में आपको राजस्थान के अंदर ग्रेड थर्ड और ग्रेड सेकंड की विज्ञप्ति देखने को मिलेगी दोस्तों। आइए दोस्तों, इसी के साथ आज हम एक ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है general theory of library classification, पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत। तो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के कौन-कौन से जनरल थ्योरी हैं, कौन-कौन से सिद्धांत हैं, उन सिद्धांतों के कितने प्रकार होते हैं, उन सिद्धांतों को किन-किन लोगों के द्वारा दिया गया है, आज इस टॉपिक को बहुत ज़्यादा हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहले जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, इस क्लास को लाइक कीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले समय में और भी राजस्थान से संबंधित वैकेंसीज हैं उनकी हर डिटेल आपको दी जाएगी। जो विद्यार्थी नए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइबर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले समय में आपको LIBRARY SCIENCE की अपडेट मिलती रहेगी। इस टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं आप सभी विद्यार्थियों को कहना चाहता हूं कि जो विद्यार्थी अभी तक हमारे इस टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं वो इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि आने वाले समय में आपको हर एक LIBRARY SCIENCE की जो वैकेंसी है उस वैकेंसी की पीडीएफ मिल जाएगी और उसके अंदर हम डेली क्विज भी देते हैं, ध्यान रखना डेली पांच क्वेश्चन की जो क्विज है और तमाम इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है दोस्तों। जो विद्यार्थी नए हैं उन विद्यार्थियों को कहना चाहता हूं कि आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए ऑनलाइन स्कूल इंडिया, और इस ऐप के अंदर जाकर जिस कंपटीशन एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसके, उसके अंदर उस बैच में जाइए और कुछ डेमो क्लासेस आप जरूर देख लीजिए दोस्तों। और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कभी भी कॉल कर सकते हैं दोस्तों। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक है general theory of library classification, मतलब पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत। क्या-क्या सिद्धांत होते हैं, उन सिद्धांतों से कौन-कौन से लोग जुड़े हुए हैं, इस सिद्धांतों के प्रकार क्या है, उन तमाम जो है ये जो टॉपिक है बिल्कुल हम विस्तार से पढ़ने वाले हैं। लेकिन आप सभी को मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो राजस्थान सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी से मैं कहना चाहता हूँ कि आपका जो मेन सिलेबस है, वो मेन सिलेबस जो पिछले साल था वही इस बार आपका मेन सिलेबस रहेगा। लेकिन हमें मेन सिलेबस के अलावा जो एक्स्ट्रा सिलेबस है वो भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो मेन सिलेबस आपका जो पार्ट टू है वो है नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन, जिसके अंदर चार यूनिट होती है, वो तो पढ़नी पड़ेगी। लेकिन इसके अलावा जो एक्स्ट्रा सिलेबस है, चाहे पार्ट वन हो फाउंडेशन ऑफ library science, चाहे पार्ट थ्री हो लाइब्रेरी मैनेजमेंट, चाहे पार्ट फोर हो रेफरेंस सर्विस और इंफॉर्मेशन सोर्सेज, चाहे पार्ट फाइव हो कंप्यूटर एंड लाइब्रेरी ऑटोमेशन, चाहे पार्ट सिक्स हो टाइप्स ऑफ यूजर है। तो पार्ट टू के अलावा जो एक्स्ट्रा सिलेबस के अंदर जो पार्ट और फाइव है, अलग अलग जो पार्ट है वो भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो दोस्तों, जो भी राजस्थान के अंदर लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड या लाइब्रेरियन सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, मैं उन सभी को मेरा एक व्यक्तिगत सुझाव है कि आप जो इसका सिलेबस है, इस सिलेबस का प्रिंट आउट जरूर निकालें। देखिए, library science के अंदर जो विद्यार्थी इस कंपटीशन के अंदर जो विद्यार्थी सफल हो जाते हैं और कुछ लोग असफल हो जाते हैं, तो सफल और असफल विद्यार्थियों में एक चीज हमेशा कॉमन होती है कि जो विद्यार्थी सिलेबस के हिसाब से पढ़ते हैं वही विद्यार्थी कंपटीशन एग्जाम में सफल होते हैं। क्योंकि जो विद्यार्थी सिलेबस के हिसाब से पढ़ेंगे तो उनका एक एक टॉपिक क्लियर होगा। दोस्तों, जब एक एक टॉपिक क्लियर होगा तो समझ लीजिए आप उस सिलेबस को पूरा कवर कर पाओगे। जब सिलेबस समय पर आपका कवर होगा तो आप समय पर हमेशा रिवीजन कर पाओगे, एक एक टॉपिक का रिवीजन कर पाओगे और एक एक टॉपिक का टेस्ट दे पाओगे। तो सारी जब चीजें एक एक टॉपिक पर, एक टॉपिक का नोट्स बनाइए, एक ही टॉपिक का एक एक टॉपिक का रिवीजन करना है और एक एक टॉपिक को आपको क्या करना है दोस्तों, टेस्ट देना है। जब एक एक टॉपिक क्लियर हो जाएगा तो आपकी यूनिट भी क्लियर हो जाएगी, जब यूनिट क्लियर हो जाएगा तो आपका पार्ट भी क्लियर हो जाएगा दोस्तों। इसलिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि सिलेबस के हिसाब से पढ़ना है। तो सभी विद्यार्थियों से मैं यही कहना चाहता हूं, जो नए विद्यार्थी हैं तो सिलेबस का प्रिंट निकालकर अपने पास रखें और उसके बाद आप हमारे ऐप के अंदर जाके देखिए, कुछ डेमो क्लासेस हमने दिए और बिल्कुल आपको सिलेबस के हिसाब से बिल्कुल यूनिट वाइज एक एक टॉपिक को आपको पढ़ाया जा रहा है दोस्तों। तो आइए शुरुआत करते हैं। आज का जो सिलेबस है, सिलेबस की मेन सिलेबस है ये आपका, ये आपका क्या है दोस्तों, जो आपके अधीनस्थ बोर्ड की वेबसाइट में है ये तो आपका जो ये मेन सिलेबस है, इस मेन सिलेबस में चार यूनिट होती है। पहला यूनिट है यूनिवर्स ऑफ नॉलेज, दूसरा यूनिट है बिब्लो बिब्लियोग्राफिक डिस्क्रिप्शन। जो ये पूरी जो यूनिट है वो किससे संबंधित है दोस्तों? कैटलॉगिंग से। किससे संबंधित है दोस्तों? कैटलॉगिंग से। और तीसरा जो यूनिट है, ये तीसरी जो यूनिट है वो आपके संबंधित है क्लासिफिकेशन से। किससे संबंधित है दोस्तों? क्लासिफिकेशन या फिर वर्गीकरण से। तो आज हम ये टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। ये टॉपिक हमने उठाया है आपका जो मेन सिलेबस है, मेन सिलेबस में जो यूनिट थ्री है, तो यूनिट थ्री का जो मेन सिलेबस है उसमें ये टॉपिक उठाया है जिसका नाम है general theory of library classification, पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत। क्या है दोस्तों? पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत। ठीक है दोस्तों, तो आइए आज हम ये टॉपिक शुरू करते हैं। हमारा टॉपिक का नाम है पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत। तो इसको थोड़ा सा हम इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं कि सामान्य अर्थ में सिद्धांत का तात्पर्य किसी विषय अथवा वस्तु के प्रयोग के लिए प्रमाणिक मापदंड के रूप में मार्गदर्शन स्थापित करना होता है। कि सामान्य अर्थ में सिद्धांत का क्या अर्थ होता है कि कोई भी जो विषय होता है, चाहे वो LIBRARY SCIENCE हो या फिर वस्तु होता हो, उनको प्रयोग में लाने के लिए, किसी विषय को यूज में लाने के लिए जो भी एक प्रमाणिक जो मापदंड के रूप में उनको मार्गदर्शन स्थापित करना क्या कहलाता है दोस्तों? ये कहलाता है सिद्धांत कहलाता है। In general sense the meaning of the theory is to establish guidance in the form of authentic criteria for the use of any subject of the object. किसी भी विषय के लिए या फिर हम कह सकते हैं कि किसी विशेष के लिए, किसी विषय के लिए उसको विषय को प्रयोग में लाने के लिए जो प्रमाणिक मापदंड जो स्थापित किया जाता है वो क्या कहलाता है दोस्तों? सिद्धांत कहलाता है दोस्तों। क्योंकि प्रिंसिपल्स या थ्योरीज वो होती है कि थ्योरी हमेशा उस विषय के बारे में जानकारी देती है। चाहे कोई भी आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, चाहे LIBRARY SCIENCE पढ़ रहे हो, चाहे इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हो, तो हर एक सब्जेक्ट की अलग-अलग थ्योरीज होती है, अलग-अलग सिद्धांत होते हैं और सिद्धांत भी अलग-अलग लोगों के द्वारा दिया जाता है। टॉपिक तो चाहे कोई भी एक हो, लेकिन उस टॉपिक के, उस टॉपिक से बहुत सारे लोग जुड़े हुए होते हैं, लेकिन अलग-अलग लोगों के पास अलग-अलग दिमाग है, इसलिए अलग-अलग लोग जो हैं उसको अलग-अलग, उस थ्योरी को अलग-अलग तरीके से वर्णन करते हैं दोस्तों। सिद्धांत विचारों का संगठित स्वरूप है, ध्यान रखना। थ्योरी क्या होती है? अलग-अलग विचारों का, क्योंकि एक जो थ्योरी, जो कोई भी विषय होता है उस विषय के अंदर थ्योरी सिद्धांत दिए जाते हैं और उस सिद्धांत वो सिद्धांत जो है अलग अलग लोगों के द्वारा दिया जाता है। तो ऑब्वियसली अलग अलग लोग जब सिद्धांत देते हैं, अलग अलग लोग जब जो थ्योरी देते हैं, उनके विचार भी बिल्कुल क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं। तो कुल मिला के सिद्धांत क्या होता है, एक विचारों का संगठित स्वरूप होता है जो किसी विषय में नवीन तकनीकों के भाई उस विषय में जो है क्या क्या नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जा सकता है, क्या क्या उन विषय में नई तकनीकों को यूज कर सकते हैं और विकास का आधार प्रदान करते हैं। तो अलग अलग लोग समय के हिसाब से उस विषय के थ्योरी में परिवर्तन करते रहते हैं और जो जिस विषय में जो थ्योरी लिखी जाती है, सिद्धांत लिखे जाते हैं, तो अलग अलग लोगों के द्वारा अलग अलग समय के आधार पर और उनके विकास के आधार पर थ्योरी को बढ़ाया जाता है। अर्थात नवीन खोज एवं प्रत्येक पद्धति किसी न किसी सिद्धांत पर आधारित होती है। इसलिए हमेशा हर विषय में नई नई खोज होती रहती है। हर एक छोटा सा जो विषय होता है उसका समय के समय के अनुसार उस उस विषय का जो क्या होता रहता है दोस्तों, विस्तार होता रहता है। और वो विस्तार हमेशा प्रत्येक जो विषय सब्जेक्ट की जो पद्धति होती है वो कोई ना कोई सिद्धांत पर हमेशा क्या रहती है दोस्तों, आधारित होती है। ध्यान रखना, हर विषय के अंदर एक सिद्धांत काम होता है, उस सिद्धांत से अलग अलग लोग जुड़े रहते हैं और अलग अलग लोगों के अलग अलग विचार होते हैं सिद्धांतों को लिखते हुए, और समय के हिसाब से उसके अंदर कुछ चेंजेज होते हैं। और हर विषय जो होता है, हर जो पद्धति होती है किसी न किसी सिद्धांत पर आधारित होती है। Theory is the organised form of ideas which provide the basis for new techniques and new development of any subject, that is new discovery, and every scheme is based on some of some or the other principle. हमेशा ध्यान रखना है, किसी भी जब किसी विषय की नई खोज की जाती है और नई पद्धति अपनाई जाती है तो वो पद्धति कोई ना कोई सिद्धांत पर हमेशा आधारित होती है दोस्तों, ठीक है ना। नई आधारित, नई जो है विधि पर आधारित होती है दोस्तों, ठीक है। अब हम बात करते हैं आगे दोस्तों कि जो जो सिद्धांत है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के, पुस्तकालय वर्गीकरण के जो सिद्धांत है, तो इन सिद्धांतों का जो जो विकास हुआ कितने चरणों में हुआ था, दो चरणों में हुआ था। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों, ठीक है। आगे तो इसके प्रथम चरण में ध्यान रखना जो सामान्य जो सिद्धांत है उसका जो पुस्तकालय वर्गीकरण के जो सामान्य सिद्धांत है उनका जो विकास दो चरणों में होता। तो प्रथम चरण में किसका हुआ था, डिस्क्रिप्टिव थ्योरी का विकास हुआ था। कौन सी थ्योरी का हुआ था, वेरी इंपॉर्टेंट, डिस्क्रिप्टिव थ्योरी का विकास हुआ, जो सामान्य सिद्धांत जिसे General Theory भी कहा जाता है। तो ध्यान रखना है पुस्तकालय वर्गीकरण के जो सामान्य सिद्धांत हैं वो उनका जो विकास है दो चरणों में हुआ है। या यूं भी कह सकते हैं कि पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांतों को दो भागों में बांटा गया है। तो पहला जो भाग है वो पहला जो भाग कौन सा है? डिस्क्रिप्टिव थ्योरी, जिसे हम जनरल थ्योरी भी कह सकते हैं। और द्वितीय चरण है रंगानाथन के द्वारा विकसित गतिमान सिद्धांत, जिसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों? डायनेमिक थ्योरी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? डायनेमिक थ्योरी कहा जाता है। कुल मिलाकर इस, इस, इस लाइन का यही अर्थ है कि जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं पुस्तकालय विज्ञान के सामान्य सिद्धांत, उनका जो विकास है दो चरणों में हुआ था। या यूं हम कह सकते हैं कि पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांतों को दो भागों में बांटा गया है। पहला है डिस्क्रिप्टिव थ्योरी, जिसे हम जनरल थ्योरी भी कह सकते हैं। दूसरा जो है आपका डायनेमिक थ्योरी भी कह सकते हैं। In the first phase there was the development of the descriptive theory. पहले चरण में डिस्क्रिप्टिव थ्योरी का विकास हुआ था। It is also known as the general theory. और डिस्क्रिप्टिव थ्योरी, डिस्क्रिप्टिव थ्योरी का अन्य नाम क्या है दोस्तों? जनरल थ्योरी है। And the second phase was the development of the dynamic theory. और सेकेंड फेज में किसका निर्माण हुआ था? डायनेमिक थ्योरी। तो ये किसके द्वारा दी गई थी? डॉक्टर एस आर रंगानाथन के द्वारा दी गई थी दोस्तों। ये सिद्धांत, ये सिद्धांत का मतलब ये प्रिंसिपल्स भी कह सकते हैं, जिसको हम क्या कह सकते हैं? थ्योरी। ये जो थ्योरी है, कौन सी थ्योरी? जिसे हम कहते हैं डिस्क्रिप्टिव थ्योरी भी कह सकते हैं, डायनेमिक थ्योरी भी कह सकते हैं। ये सिद्धांत पुस्तकालय वर्गीकरण को वैज्ञानिक आधार प्रदान करते हैं दोस्तों। जितने भी ये सिद्धांत हैं, जितने भी ये थ्योरीज है, चाहे हम डिस्क्रिप्टिव थ्योरीज की बात करें या चाहे हम डायनेमिक थ्योरीज की बात करें, ये हमेशा ध्यान रखना एक साइंटिफिक बेसिस, एक वैज्ञानिक आधार जो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन को एक साइंटिफिक बेसिस अर्थात वैज्ञानिक आधार प्रदान करते हैं दोस्तों। अब यहां से एक इंपॉर्टेंट सवाल बनता है दोस्तों कि किस व्यक्ति ने वर्गीकरण के सिद्धांतों को दो भागों में बांटा है, तो उस व्यक्ति का नाम है दोस्तों आर एस पारिख। ये याद कर लेना, आप परीक्षा में अंदर सवाल आता है कि आर एस पारिख द्वारा वर्गीकरण के सिद्धांतों को कितने भागों में बांटा गया? दो भागों के अंदर बांटा गया है, दो भागों में विभाजित किया गया है। वो कौन से दो भाग है? पहला भाग हो गया डिस्क्रिप्टिव थ्योरी, जिसे हम जनरल थ्योरी के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा है दोस्तों डायनेमिक थ्योरी, जिसे हिंदी में हम गतिमान सिद्धांत भी कह सकते हैं दोस्तों। The principles of classifications were divided into two parts by R S Parkhi. तो आर एस पारखी के द्वारा पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांतों को दो भागों में बांटा गया है। तो वो दो कौन से भाग है दोस्तों? पहला जो भाग है डिस्क्रिप्टिव थ्योरी, और इसका जो अन्य नाम है it is also known, It is also known, इसको एक अन्य नाम से भी जाना जाता है डिस्क्रिप्टिव थ्योरी को एज जनरल थ्योरी। इसको हम क्या कह सकते हैं दोस्तों? जनरल थ्योरी भी कह सकते हैं, या फिर हिंदी में कहते हैं सामान्य सिद्धांत भी कहते हैं। और दूसरा कौन सा है दोस्तों? डायनामिक थ्योरी, जिसको हिंदी में कहते हैं गतिशील सिद्धांत। अब सवालों का जो संख्या है, यहाँ से आपके एग्जाम में सवाल बनेंगे, ध्यान रखना। तो पहला सवाल क्या बनेगा दोस्तों कि पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांतों को दो भागों में किसने बांटा था? तो ध्यान रखना है, पहला तो बनेगा पुस्तकालय विज्ञान के सामान्य सिद्धांत को कितने भागों में बांटा गया है, तो वो दो भागों में बांटा गया। पहला हो गया डिस्क्रिप्टिव और दूसरा हो गया डायनेमिक थ्योरी हो गया। ठीक है, दूसरा सवाल ये बनेगा कि पुस्तकालय विज्ञान के सामान्य सिद्धांतों को दो भागों में किसने बांटा था? वो दो भागों को बांटने वाला व्यक्ति था आर एस पारिख था। कौन था भाई? आर एस पारिख। कौन था व्यक्ति? ये रहा था आर एस पारिख के द्वारा पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांतों को दो भागों में बांटा था। अब यहाँ पर आपको हम चर्चा करेंगे कि जो दो अलग-अलग जो थ्योरी दी गई है उन थ्योरी से कौन-कौन से लोग जुड़े हुए थे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डिस्क्रिप्टिव थ्योरी। तो डिस्क्रिप्टिव थ्योरी को हिंदी में कहते हैं वर्णनात्मक सिद्धांत। इसके अंदर कौन सा व्यक्ति जुड़ा हुआ था? तो सबसे पहले व्यक्ति जुड़ा था ई सी रिचर्डसन। कौन सा व्यक्ति जुड़ा था? ई सी रिचर्डसन। दूसरा जो है इन्होंने दू-, दूसरा व्यक्ति जो डिस्क्रिप्टिव थ्योरी से जुड़ने वाला डब्ल्यू सी बी सेयर्स। तीसरा जो व्यक्ति था ई डब्ल्यू हलमे। चौथा व्यक्ति था आपके जे डी ब्राउन। और पांचवा जो व्यक्ति था वो क्या था? एच ई ब्लिस। ध्यान रखना, तो आपको ये वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। तो डिस्क्रिप्टिव से जुड़ने वाले कितने लोग थे दोस्तों? ये पांच लोग थे। सवाल परीक्षा में पूछा जाता है कि which of the following is not supportive of descriptive theory, कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति डिस्क्रिप्टिव थ्योरी से नहीं जुड़ा हुआ था, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति डिस्क्रिप्टिव थ्योरी से डिस्क्रिप्टिव थ्योरी का समर्थन नहीं करता है। तो ये ध्यान रखना है, पांच जो, जो लोग हैं जो डिस्क्रिप्टिव थ्योरी का समर्थन करता है। और दूसरी जो थ्योरी है वो है आपके डायनेमिक, जिसका समर्थन कौन करता है दोस्तों? केवल और केवल डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा ही डायनेमिक थ्योरी को समर्थन किया जाता है। अब आज की क्लास में हम डिस्क्रिप्टिव थ्योरी को समर्थन करने वाले जो है व्यक्ति के बारे में, हम एक एक व्यक्ति के बारे में, पांच ये हो गए, छह व्यक्ति कौन से हो गए? Doctor S R Ranganathan. एक एक व्यक्ति ने पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत में क्या-क्या दिया है, उन्होंने क्या-क्या वर्णन किया है, क्या-क्या थ्योरी में कहा है, उन एक एक व्यक्ति के बारे में हम बिल्कुल बिल्कुल डिटेल से वर्णन करने वाले हैं दोस्तों।
तो सबसे पहले जो थ्योरी है वो है आपके डिस्क्रिप्टिव थ्योरी, जिसको हिंदी में कहते हैं वर्णनात्मक सिद्धांत। इस सिद्धांत का समर्थन करने वाले लोग निम्नलिखित है, ध्यान रखना। आपको पता है कि भाई डिस्क्रिप्टिव जो है थ्योरी को समर्थन करने वाले कौन, कितने लोग हैं दोस्तों? ये पांच लोग हैं, ध्यान रखना। डिस्क्रिप्टिव थ्योरी को समर्थन करने वाले कितने लोग हैं? पांच लोग हैं, जिसमें सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों ई सी रिचर्डसन, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं और यहाँ सवाल परीक्षा के अंदर यहीं से आएंगे, ध्यान रखना। टोटल पांच लोग तो हो गए डिस्क्रिप्टिव थ्योरी के और एक हो गया डायनेमिक थ्योरी, छह। तो इन छह लोगों ने जो है, जो ये जनरल थ्योरी दी है उसके अंदर इनका क्या क्या रोल है, इसलिए छह लोगों को अलग अलग तरीके से अपन को पढ़ने का, एक हर एक व्यक्ति के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे ताकि जो है सवाल यहाँ से कहीं भी परीक्षा के अंदर जो है पूछा जा सकता है और ऐसे ही सवाल परीक्षा के अंदर पूछे जाते हैं, ध्यान रखना। तो पहला व्यक्ति है। और दूसरी बात ये ध्यान रखना है कि आज जो ये general theory of library classification का आज हम पार्ट वन लेकर आ रहे हैं, पार्ट टू के अंदर और कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको देंगे, लेकिन लास्ट में जो भी आज टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूं इनसे संबंधित बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व कराऊंगा, इसलिए लास्ट में आप इन सारे सवालों को आंसर जरूर देना, ध्यान रखना, ताकि आपको पता तो चले कि सवाल कैसे बनते हैं, सवाल कैसे पूछे जाते हैं। तो लास्ट में कमेंट में जरूर सवाल आप देना, ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। तो ई सी रिचर्डसन व्यक्ति हार्टफोर्ड थियोलॉजिकल सेमिनरी यूएसए के पहले लाइब्रेरियन थे। तो ध्यान रखना, सबसे पहले हम बात करते हैं, कई बार सवाल पूछा जाता है कि E S Richards E sorry E C Richardson का व्यक्ति का जो संबंध है कौन से देश से है, तो आपको पता होना चाहिए ई सी रिचर्डसन का संबंध यूएसए है। यूएसए का मतलब होता है अमेरिका से है। तो E C Richardson was the first librarian. E C Richardson पहले पुस्तकालय अध्यक्ष थे, कहाँ के थे? ऑफ हार्टफोर्ड थियोलॉजिकल सेमिनरी, एक कोई इंस्टीट्यूट है अमेरिका के अंदर जिसका नाम है हार्टफोर्ड थियोलॉजिकल सेमिनरी, यूएसए के क्या है दोस्तों, वो एक क्या है, वो एक लाइब्रेरियन थे। और बाद में प्रिंसटन यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी के लाइब्रेरियन के रूप में पद संभार संभाला था, ध्यान रखना। And later took over as librarian of Princeton University library, ध्यान रखना। तो बहुत फेमस जो यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है प्रिंसटन यूनिवर्सिटी, वहाँ की लाइब्रेरी के वो क्या बन गए थे, लाइब्रेरियन बन गए थे। तो कहने का मतलब ई सी रिचर्डसन जो वो कहाँ के हैं? अमेरिका के निवासी हैं। सबसे पहले वो हार्टफोर्ड थियोलॉजिकल सेमिनार के लाइब्रेरियन, पहले लाइब्रेरियन बने थे और बाद में जो प्रिंसटन यूनिवर्सिटी जो लाइब्रेरी है वहाँ के वो क्या बने थे? लाइब्रेरियन बन गए थे दोस्तों। और आगे हम पढ़ते हैं, पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में, in the field of library science, पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में सिद्धांतों के निर्माण की दिशा में पहला प्रयास ई सी रिचर्डसन का था। वेरी इंपॉर्टेंट। अगर हम बात करते हैं लाइब्रेरी, LIBRARY SCIENCE के क्षेत्र में या LIBRARY SCIENCE के फील्ड में, अगर सबसे पहले अगर किसी ने थ्योरी लिखी है LIBRARY SCIENCE के फील्ड में, तो वो थ्योरी लिखने वाले व्यक्ति कौन है दोस्तों? ई सी रिचर्डसन है। तो ई सी रिचर्डसन एक पहला व्यक्ति है जिन्होंने LIBRARY SCIENCE में थ्योरी लिखने का कार्य शुरू किया था दोस्तों। The first attempt in the direction of creation of principles या theories in the field of library science was of E C Richardson. तो ई सी रिचर्डसन वो पहला व्यक्ति है जिन्होंने LIBRARY SCIENCE के क्षेत्र में, LIBRARY SCIENCE के फील्ड में सबसे पहले थ्योरी लिखने का प्रयास किया था। किसने प्रयास किया था? ई सी रिचर्डसन ने प्रयास किया था दोस्तों। वेरी इंपॉर्टेंट, यह सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है और प्रीवियस ईयर का अगर आप पेपर उठा के देखोगे तो कई बार यह सवाल पूछा गया है कि ई सी रिचर्डसन के द्वारा 1910 में उन्होंने अपनी किताब वर्गीकरण सैद्धांतिक और व्यवहारिक प्रकाशित की थी। तो वेरी इंपॉर्टेंट है कि 1910 में उनकी जो किताब है, उनकी किताब का नाम याद कर लेना दोस्तों, क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और परीक्षा के अंदर यही सवाल पूछा जाएगा कि क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल, ध्यान रखना, क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये किताब लिखी गई थी ई सी रिचर्डसन के द्वारा। एक सवाल तो यही बन गया, ध्यान रखना परीक्षा के अंदर। ये किसके द्वारा लिखी गई थी दोस्तों? ई सी रिचर्डसन के द्वारा इस किताब को लिखा गया था। और इस किताब को कब लिखा गया था? 1910 में लिखा गया था। ये वर्गीकरण पर पहली पाठ्य पुस्तक थी, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। ये कौन, ये जो किताब है जो 1910 में लिखी गई थी, क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल, ये जो किताब है ना, it was the first text book on classification, ये वर्गीकरण पर आधारित पहली किताब थी, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। परीक्षा के अंदर सवाल पूछा जा सकता है कि क्लासिफिकेशन पर जो पहली पाठ्य पुस्तक कौन सी थी, क्लासिफिकेशन पर जो पहली टेक्स्ट बुक कौन सी थी, वो टेक्स्ट बुक थी, ध्यान रखना, क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल, जिसे ई सी रिचर्डसन के द्वारा लिखा गया था और कब प्रकाशित हुई थी? 1910 में, जिसने बाद में डब्ल्यू सी बी सेयर्स को प्रभावित किया था, which later Influenced to W C B Sayers. और इस किताब से कौन जो है प्रभावित हुए थे? डब्ल्यू सी बी सेयर्स। और डब्ल्यू सी बी सेयर्स कौन है भाई? He was a teacher of doctor Ranganathan. ये ध्यान रखना है, डॉक्टर रंगानाथन के क्या थे भाई? वो जो है गुरु थे, ध्यान रखना। डॉक्टर एस आर रंगानाथन के गुरु थे डब्ल्यू सी बी सेयर्स। जब डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने उन्होंने ये किताब पढ़ी थी ई सी रिचर्डसन ने, जो ये क्लासिफिकेशन पर ये पहली टेक्स्ट बुक थी, और इस किताब से कौन सबसे पहले प्रभावित हुए थे? वो प्रभावित हुए थे डब्ल्यू सी बी सेयर्स जो है वो प्रभावित हुए थे दोस्तों। कौन हुए थे? डब्ल्यू सी बी सेयर्स जो है प्रभावित हुए थे। और दूसरा जो है ई सी रिचर्डसन, ध्यान रखना, दूसरा ध्यान रखना है कि ई सी रिचर्डसन के बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है, ई सी रिचर्ड रिचर्डसन, ठीक है ना, E C Richardson had referred, had referred, ठीक है ना, एज रेफर्ड नोटेशन, उन्होंने जो नोटेशन को जो है संदर्भित किया था, नोटेशन, नोटेशन को हिंदी में क्या कहते हैं? अंकन। इन्होंने नोटेशन को as a short hand sign कहा था। इन्होंने क्या कहा था दोस्तों? Short hand sign. ये कई बार परीक्षा के अंदर सवाल पूछा जाता है कि इसी जो है सवाल पूछा जाता है कि who had referred to notation, who had referred to notation, कि निम्नलिखित व्यक्ति, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने अंकन को एक शॉर्ट हैंड साइन कहा था? तो ध्यान रखना, तो नोटेशन को किस व्यक्ति ने शॉर्ट हैंड साइन कहा था? तो वो कहा था ई सी रिचर्डसन ने। तो ये सवाल कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है कि ई सी ई सी रिचर्डसन ने नोटेशन को as a short hand sign के रूप में परिभाषित किया था दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब हम दूसरा जो व्यक्ति है जिसका नाम है डब्ल्यू सी बी सेयर्स। क्या नाम है दोस्तों? डब्ल्यू सी बी सेयर्स। तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स जिसके बारे में हम बहुत ज़्यादा डिटेल से पढ़ेंगे, ये डॉक्टर एस आर रंगानाथन के गुरु थे। और आपको पता है कि 1924 के अंदर जब डॉक्टर एस आर रंगानाथन जो है मद्रास यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी के जब पहले लाइब्रेरियन नियुक्त हुए थे, तो उसके बाद मद्रास यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी के पहले लाइब्रेरियन नियुक्त होने के बाद 1924 में वो कहाँ पहुंचे थे? लंदन पहुंचे थे, वहाँ की लाइब्रेरी की कार्य पद्धति को समझने के लिए। तो डब्ल्यू सी बी जो सेयर्स है वो लंदन में थे और वो डॉक्टर एस आर रंगानाथन में वहाँ पर उनसे मिले थे और उनके डॉक्टर एस आर रंगानाथन के वो गुरु थे। तो ध्यान रखना है, तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स का संबंध कहाँ से है दोस्तों? लंदन या फिर हम कह सकते हैं यूके से इनका संबंध है दोस्तों।
1905 में W C B Sayers London School of Economics में स्टैनली जास्ट, क्या नाम है दोस्तों, स्टैनली जास्ट के छात्र थे। तो स्टैनली जास्ट भी एक बहुत बड़े नाम है library SCIENCE में उनका नाम। तो ध्यान रखना 1905 में W C B Sayers London School of Economics में स्टैनली जास्ट के छात्र थे। डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने स्वीकार किया कि जास्ट, जो स्टैनली जास्ट ने ही उनमें पुस्तकालय वर्गीकरण के प्रति रुझान पैदा किया था। तो कुल मिला के डब्ल्यू सी बी सेयर्स के जो, डब्ल्यू सी बी सेयर्स के गुरु का नाम क्या है, स्टैनली जास्ट, ध्यान रखना। जैसे डॉक्टर एस आर रंगनाथन के गुरु कौन थे, डब्ल्यू सी बी सेयर्स। तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स के गुरु का नाम क्या है, स्टैनली जस्ट। उनके द्वारा ही जो है डब्ल्यू सी बी सेयर्स के अंदर एक इंटरेस्ट पैदा किया गया है कि भाई तुम्हें वर्गीकरण को लेकर कुछ करना चाहिए दोस्तों। तो इन 1905 W C B Sayers was a student of Stanley Just in London School of Economics. W C B Sayers admitted that it was Just who instilled in him the tendency towards the library classification. ये ध्यान रखना आपको दोस्तों, ठीक है। और अपने अध्ययन के अनुभव के आधार पर डब्ल्यू सी बी सेयर्स 1913 में a short course in practical classification, very important ध्यान रखना, इसको वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिए। Short course in practical classification शीर्षक से एक पुस्तक प्रकाशित की थी, ध्यान रखना। तो जो जास्ट, जो उनके गुरु का नाम है स्टैनली जास्ट है, उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रेरित किया डब्ल्यू सी बी सेयर्स को वर्गीकरण को लेकर। तब उनके द्वारा जो है एक छोटी सी किताब प्रकाशित की गई थी, उस किताब का नाम है short course in practical classification, जो 1913 में प्रकाशित की गई थी। तो based on the experience of his studies, तो उनके अध्ययन के अनुभव के आधार पर W C B Sayers published a book. W C B Sayers ने एक किताब जो है प्रकाशित की थी, जिसका नाम है a short course in practical classification in 1913, 1913 में जो है उनके द्वारा की गई थी। और कुछ डब्ल्यू सी बी सेयर्स के बारे में हम बात करते हैं तो बहुत व्यक्ति है, ये इंपॉर्टेंट है डब्ल्यू सी बी सेयर्स, ठीक है ना भाई। जो सबसे पहले तो बात में ध्यान रखना है, ये डॉक्टर एस आर रंगनाथन के क्या थे भाई, गुरु थे। तो ध्यान रखना है कि इनके द्वारा जो है चार इंपॉर्टेंट बुक्स है, ध्यान रखना, फॉर इंपॉर्टेंट बुक्स, ये आपको याद कर लेना है, फॉर इंपॉर्टेंट बुक्स रिटर्न बाय, ठीक है ना, रिटर्न बाय सेयर्स, ठीक है ना भाई, डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा जो चार महत्वपूर्ण जो किताबें उन किताबों का अच्छी तरीके से याद रख लेना। पहले जो किताब है जिसका नाम है कैनन ऑफ classification, क्या नाम है दोस्तों? Canon of classification. जो ये किताब है उनके द्वारा कब लिखी गई थी? 1915 के अंदर लिखी गई थी। दूसरी जो किताब है ध्यान रखना है, सॉरी, दूसरी जो किताब है उस किताब का नाम है ग्रामर ऑफ classification, ठीक है ना, उनकी किताब का नाम क्या है दोस्तों? ग्रामर ऑफ classification. ये किताब भी ध्यान रखना है 1915 में उनके द्वारा लिखी गई थी। तो कहने का मतलब दो इंपॉर्टेंट किताब तो आपको याद रखना है, कैनन ऑफ classification और ग्रामर ऑफ classification हो जाएगा, ध्यान रखना। और तीसरी जो किताब है इंट्रोडक्शन, ठीक है ना भाई, introduction of library classification, introduction of library classification, library classification. तो ये किताब लिखी गई थी ध्यान रखना 1918 में। कब लिखी गई थी दोस्तों? 1918 में। और चौथी किताब है ध्यान रखना है manual of library classification, manual of library classification. तो मैनुअल ऑफ library classification है, ये किस किताब को लिखा गया था? 1926 में। तो ध्यान रखना है डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा चार इंपॉर्टेंट जो ये किताबें हैं ये उनके द्वारा लिखी गई है। इनमें से एक किताब का सवाल हमेशा पूछा जाता है कि ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है और दूसरा ये किताब जिसके द्वारा लिखी गई है वो कब लिखी गई है। तो ये चार किताबें जो है वो आपको ध्यान रखना है। और इनमें से एक सवाल हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है कि canon of classification, grammar of classification, introduction to library classification और चौथी है मैनुअल ऑफ library classification. ये चारों किताब किसके द्वारा लिखी गई और कब कब लिखी गई है, ये सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है दोस्तों। एक सवाल डब्ल्यू सी बी सेयर्स को लेकर हमेशा पूछा गया है, प्रीवियस ईयर के पेपर में देखा होगा कि डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने सबसे पहले कैनन शब्द का जो है प्रयोग, सबसे पहले कैनन शब्द का प्रयोग जो है प्रिंसिपल की जगह पर कैनन शब्द का प्रयोग उसने किया था, ध्यान रखना। तो ध्यान रखना है वेरी इंपॉर्टेंट कि he was the first, he was the first who has used the concept of The concept of canon, ध्यान रखना कैनन, ठीक है ना। तो कैनन को हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों? उपसूत्र कहते हैं। तो सवाल ये आएगा कि वर्ल्ड में, दुनिया में सबसे पहले कैनन शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया है, कैनन शब्द का कॉन्सेप्ट कौन लेकर आया है? तो ध्यान रखना है, सबसे पहले वर्ल्ड में जो कैनन शब्द का जो कॉन्सेप्ट लेकर आया है वो लेकर आया है दोस्तों W, W C B Sayers के द्वारा। किसके द्वारा लाया गया दोस्तों? W C B the W C B Sayers के द्वारा सबसे पहले वर्ल्ड में कैनन शब्द का प्रयोग किया गया था दोस्तों, ठीक है। और दूसरा ध्यान रखना है कि डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने वर्गीकरण के कितने उपसूत्र जो है बताए थे, तो ही इंट्रोड्यूस 29 कैनन्स ऑफ classification. कई बार सवाल पूछा जाता है परीक्षा के अंदर कि जो वर्गीकरण के द्वारा, वर्गीकरण में, वर्गीकरण के जो है डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा कितने उपसूत्र बताए गए हैं, तो वर्गीकरण में ध्यान रखना है तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा वर्गीकरण के 29 कैनन्स को बताया गया है। तो पूछा जाता है परीक्षा के अंदर कि डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा वर्गीकरण के कितने उपसूत्र दिए गए हैं, तो कितने उपसूत्र दिए गए हैं, तो सवाल में ध्यान रखना ऑप्शन में आएगा 29 उपसूत्र। कितने उपसूत्र दिए भाई? 29 उपसूत्र जो है डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा दिए गए थे दोस्तों। एक सवाल ये भी पूछा जाता है कि डब्ल्यू सी बी सेयर्स को क्या कहा जाता है? W C Sayers was called, he was called as the first grammarian, ध्यान रखना first grammarian, G R A double M A R I A N, first grammarian of library classification, library classification. तो ध्यान रखना है, तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स को पुस्तकालय वर्गीकरण का वर्गाचार्य कहा जाता है, पुस्तकालय वर्गीकरण का वर्गाचार्य, ग्रामर का मतलब था, सॉरी व्याकरणाचार्य, सॉरी व्याकरणाचार्य कहा जाता है। भाई ग्रामर को हिंदी में क्या कहते हैं? ग्रामर को हिंदी में क्या कहते हैं? तो ग्रामर को हिंदी में कहते हैं व्याकरण। क्या कहते हैं? व्याकरण। तो ध्यान रखना है, तो grammarian of library classification, तो ये सवाल कई बार पूछा गया है। तो डब्ल्यू सी बी सेयर्स को library classification का ग्रामेरियन कहा जाता है, अर्थात व्याकरणाचार्य कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। और उसके बाद he was a teacher of doctor S R Ranganathan, और जो है वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन के क्या थे दोस्तों? टीचर थे, ठीक है ना भाई। एस आर रंगनाथन के क्या थे दोस्तों? एस आर रंगनाथन के टीचर थे। 1924 में जब वो लंदन गए थे डॉक्टर एस आर रंगनाथन, वहाँ पर जो है डब्ल्यू सी बी सेयर्स की मुलाकात होती है और वहाँ पर डब्ल्यू सी बी सेयर्स उनका जो है बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। और लंदन में बहुत सारे जो लाइब्रेरी है, चाहे लंदन की जो राष्ट्रीय लाइब्रेरी है जिसका नाम है ब्रिटिश म्यूजियम, वहाँ जाकर वहाँ की कार्य पद्धति को समझते हैं और कार्य पद्धति को समझने में डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा रंगनाथन सर जी की जो है, रंगनाथन की हेल्प, डॉक्टर एस आर रंगनाथन की जो हेल्प की जाती है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। जो भी विद्यार्थी इस क्लास को आप देख रहे हैं, आप सभी से निवेदन करता हूं कि आप हमारे इस क्लास को जरूर लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले समय में और भी बहुत सारे जो टॉपिक हम पढ़ सके दोस्तों। ठीक है, तो आज ये हमने general theory of library classification का पार्ट वन कराया है। आज हमने केवल दो व्यक्ति के बारे में जो है अध्ययन किया है जो डायनेमिक थ्योरी से संबंध रखते थे। ठीक है दोस्तों, अब बाकी जो चार और व्यक्ति हैं उनका जो हम जो है वर्णन अगले वीडियो के अंदर पार्ट टू के अंदर जो है और अगले वीडियो के अंदर जो है पार्ट टू के अंदर हम उनके बारे में भी डिटेल से हम आपको बताएंगे। तो जल्द हम आपको इसका सेकंड पार्ट लेकर आए हैं, लेकिन अभी तक जो हमने टॉपिक पढ़े हैं उन टॉपिक के बारे में हम आज जो है आपसे सवाल पूछते हैं। तो जल्दी से आप आंसर दीजिए। पहला जो सवाल है दोस्तों कि गतिमान सिद्धांत अर्थात डायनेमिक थ्योरी का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? तो डायनेमिक थ्योरी किसके द्वारा लिखी गई थी दोस्तों, आप सबको पता होना चाहिए। Dynamic theory doctor S R Ranganathan के द्वारा लिखा गया था। ठीक है दोस्तों, दूसरा है कि डिस्क्रिप्टिव थ्योरी के समर्थक कौन कौन थे? Who were the supportive of descriptive theory? तो डिस्क्रिप्टिव थ्योरी के सपोर्टिव कौन थे? ई सी रिचर्डसन भी थे, जे डी ब्राउन भी थे, एच ई ब्लिस भी थे। इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा आपके ऑल the above हो जाएगा। ठीक है, जल्दी से साथ साथ आंसर देते रहिए, मैं आपके कमेंट पढ़ रहा हूं दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन है very important, classification theoretical and practical नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? ये किताब लिखी गई थी ई सी रिचर्डसन के द्वारा। और इस किताब को कब लिखा गया था? 1910 में। और अलग एक बात क्या है, इस किताब की विशेषता क्या है? It was the first, it was the first text book on classification, on classification. ये जो ध्यान रखना है क्लासिफिकेशन के ऊपर, ध्यान रखना वर्गीकरण के ऊपर ये पहली टेक्स्ट बुक है जो किसके द्वारा लिखी गई? ई सी रिचर्डसन के द्वारा लिखी गई थी। और इस किताब का नाम है क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल। और उसके बाद it influenced, ध्यान रखना इस किताब ने सबसे ज्यादा प्रभावित किया था, किसको प्रभावित किया था? डब्ल्यू सी बी सेयर्स को इस किताब ने बहुत ज्यादा प्रभावित किया था, ध्यान रखना। ठीक है दोस्तों, अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति वर्गाचार्य नहीं है? Which of the following person is not a classificationist? Classificationist का मतलब होता है वर्गाचार्य। क्लासिफिकेशनिस्ट का मतलब होता है वह व्यक्ति जो क्लासिफिकेशन स्कीम को लिखता है, ध्यान रखना। जैसे कौन सा नहीं है, जैसे W C, sorry, S R Ranganathan, S R Ranganathan के द्वारा कौन से क्लासिफिकेशन स्कीम लिखी गई थी? सीसी लिखी गई थी। जेडी ब्राउन के द्वारा कौन सी क्लासिफिकेशन? सब्जेक्ट का, देखो डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा कोलन क्लासिफिकेशन जो है लिखा गया था। दूसरा जेडी ब्राउन के द्वारा सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन के द्वारा लिखा गया था। सी ए कट्टर के द्वारा ईसी एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन किसके द्वारा? सी ए कट्टर के द्वारा। लेकिन डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने किसी प्रकार की कोई क्लासिफिकेशन स्कीम वर्गीकरण पद्धति का निर्माण नहीं किया गया था दोस्तों, ठीक है। पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांतों को कितने भागों में डिवाइड किया गया है? तो general theory of library classification तो मैंने अभी बताया था। तो पुस्तकालय विज्ञान के जो पुस्तकालय वर्गीकरण के जनरल थ्योरी को कितने भागों में दिखाया गया है? सामान्य थ्योरी को, तो सामान्य थ्योरी को दो भागों में बांटा है। कौन से दो भाग है सामान्य थ्योरी के? पहला हो जाएगा आपका डिस्क्रिप्टिव थ्योरी और दूसरा जो हो जाएगा आपके डायनेमिक थ्योरी। क्या हो जाएगा दोस्तों? डायनेमिक, डायनेमिक थ्योरी हो जाएगा, ध्यान रखना। तीसरा है पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत को किसने दो भागों में बांटा है? तो दो भागों में बांटने वाला कौन सा व्यक्ति है भाई? आर एस पारिख है। कौन सा? R S Parkhi, sorry R S Parkhi जो है, ध्यान रखना। पुस्तकालय वर्गीकरण के सामान्य सिद्धांत को दो भागों में विभाजित किया गया है, डिस्क्रिप्टिव थ्योरी और डायनेमिक थ्योरी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बोथ ए एंड बी। क्या हो जाएगा दोस्तों? बोथ ए एंड बी हो जाएगा। जिन्होंने अंकन को शॉर्ट हैंड संकेत के रूप में संदर्भित किया था। किस व्यक्ति ने कहा है कि नोटेशन एक शॉर्ट हैंड साइन है? ध्यान रखना, ये वेस्ट बंगाल के सेट एग्जाम में आया था। किस व्यक्ति ने नोटेशन को शॉर्ट हैंड साइन कहा है? तो वो व्यक्ति है, ध्यान रखना, ई सी रिचर्डसन है। कौन सा व्यक्ति है दोस्तों? ई सी रिचर्डसन है, ध्यान रखना, ठीक है। Who has written the book grammar of library classification? तो ग्रामर ऑफ क्लासिफिकेशन किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? ये किताब लिखी गई थी डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा और इस किताब को लिखा गया था 1915 में। ये वेस्ट बंगाल का जो सेट का पेपर हुआ था जिसमें 2013 के अंदर ये सवाल पूछा गया था। कब पूछा गया था? 2013 के अंदर आया था। The term cannon, तो कैनन शब्द का पहली बार वर्ल्ड में किसके द्वारा शुरू किया गया था? ये आया था तमिलनाडु के जो पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा जो पेपर हुआ था उसके द्वारा सवाल पूछा गया था। तो वर्ल्ड में सबसे पहले कैनन का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो वर्ल्ड में सबसे पहले कैनन का प्रयोग किया गया था डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा। किसके द्वारा? डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा किया गया था।
सेयर्स का वर्गीकरण का कैनन किस वर्ष में दिखाई दिया था? सेयर्स की जो एक किताब है जिसका नाम है कैनन ऑफ Classification, ध्यान रखना। तो कैनन ऑफ Classification किताब कब लिखी गई थी? तो ये कैनन ऑफ Classification जो किताब है ये किताब लिखी गई थी 1915 में। तो कैनन ऑफ Classification और ग्रामर ऑफ Classification दोनों किताबें 1915 में लिखी गई थी। पुस्तकालय वर्गीकरण में डब्ल्यू सी बी सेयर्स का योगदान किसका परिचय है, ध्यान रखना। Contribution of W C B Sayers in library classification in introduced of. तो ध्यान रखना है कि पुस्तकालय वर्गीकरण में डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा कितने उपसूत्र दिए गए हैं, तो आपको पता होना चाहिए कितने उपसूत्र दिए गए थे, 29 उपसूत्र दिए गए थे दोस्तों। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है दोस्तों। तो जो भी विद्यार्थी आज की क्लास कैसी लगी है, अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी है तो हमारे इस क्लास को एक बार लाइक जरूर कीजिए दोस्तों। मैं बता रहा हूँ आप जरूर एक बार लाइक कीजिए। कई बार विद्यार्थी खाली टॉपिक पढ़ लेते हैं और उनको कंटेंट अच्छा सा कंटेंट मिल जाता है लेकिन लाइक नहीं करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आप, मैं आपको अच्छा सा तो जो है कंटेंट प्रोवाइड करवा रहा हूँ तो कम से कम एक बार लाइक जरूर कर दीजिए हमारे इस क्लास को। और जो विद्यार्थी नए हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आने वाले समय में बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हम यूट्यूब पर लेकर आने वाले हैं दोस्तों। और तीसरा, एक पॉजिटिव कमेंट जरूर लिखिए और जो टॉपिक हमने पढ़ाया है उसको एक बार अच्छी तरीके से नोट्स बना लीजिए अपने रजिस्टर में, ताकि आपको बार-बार रिवीजन करने में आसानी हो जाएगी। और जो विद्यार्थी राजस्थान सेकंड ग्रेड थर्ड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं उन सभी से मैं कहना चाहता हूं, जो विद्यार्थी जुड़ना चाहते हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारा जो कोर्स है वो शुरू हो चुका है। हम दो प्रकार से कोर्स देते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो कोर्स हम एक तो देते हैं रिकॉर्डेड क्लास, ध्यान रखना। तो अभी हमारा जो रिकॉर्डेड जो कोर्स है वो रिकॉर्डेड कोर्स है वो 90% पूरा हो चुका है दोस्तों, 90% आपका पूरा हो चुका है। तो सबसे पहले हम चाहते हैं कि आप रिकॉर्डेड कोर्स पढ़िए और रिकॉर्डेड कोर्स के बाद जो हम शुरू करेंगे दोस्तों लाइव क्लास। क्या शुरू करेंगे? लाइव क्लास। और लाइव क्लास कब शुरू हो रही है? बहुत ही अगले ही कुछ दिनों के अंदर, ध्यान रखना, अगले ही कुछ दिनों के अंदर हमारा 90% कोर्स पूरा हो गया रिकॉर्डेड, 10% कोर्स अगले कुछ दिनों में पूरा हो जाएगा और अगले ही कुछ दिनों में जो है हम लाइव क्लास शुरू करने वाले हैं वेरी सून, जिसका आपको एक शानदार तरीके से एक वीडियो बनाकर हम यूट्यूब पर डाल देंगे कि हमारी क्या रणनीति रहेगी, ध्यान रखना। तो रिकॉर्डेड कोर्स हमने दे दिया है, उसके बाद हम लाइव क्लास शुरू करेंगे और उसके साथ जो हम टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड करवाते हैं दोस्तों। और टेस्ट सीरीज जो हमारी तीन प्रकार से होगी। पहला होगा दोस्तों टॉपिक वाइज, जो हम आपको अभी पढ़ा रहे हैं, आप देख सकते हैं एप्लीकेशन के अंदर। दूसरा हम देंगे आपको पार्ट वाइज टेस्ट सीरीज, और तीसरा जो है एग्जाम से पहले हम आपको देंगे मॉडल पेपर। क्या देंगे दोस्तों? मॉडल पेपर हमको देंगे, ठीक है ना, ये बात। और सबसे चौथी बात यह है कि हमारा जो पूरा जो कोर्स है वो बायलिंगुअल होगा। बायलिंगुअल का मतलब होता है हिंदी और इंग्लिश, ये हमारा पूरा कोर्स होगा दोस्तों। जो विद्यार्थी नए हैं हमसे जुड़ना चाहते हैं कि आप हमारा ऐप के अंदर ऐप डाउनलोड कीजिए, ठीक है ना भाई, और हमारा ऐप का लोगो है। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पे कभी भी कॉल, कॉल कर सकते हैं दोस्तों। 50 तो आपके मॉडल पेपर हम देंगे, ध्यान रखना, 50 मॉडल पेपर हम आपको देंगे, और पुराने जो 50 जो प्रीवियस ईयर के पेपर भी हम डाल देंगे ताकि आपको जो है ध्यान रखना। तो 50 मॉडल पेपर का मतलब हो गया 50 इंटू सौ, करीबन 5000 सवालों की तो हम आपको देंगे टेस्ट सीरीज, और 5000 सवाल जो पुराने पेपर हो जाएंगे, तो करीबन 10,000 सवालों का आपका जो एक जो है कलेक्शन जो हमारे ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप के अंदर आपको देखने को मिलेगा। सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड दोनों का जो कॉम्बो पैक है वो आपको 2999 में मिलेगा आपको। इसकी फीस ना तो घटेगी ना बढ़ेगी, ये हमारी फिक्स फीस होगी, कोई ऑफर ऑफर नहीं आता दोस्तों। ऑफर ऑफर में हम विश्वास नहीं करते, हम चाहते हैं कि आपको अच्छा सा क्वालिटी जो है जो है। और पिछली बार सबसे पहले तो इस क्लास के माध्यम से धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने हमें इतना बहुत ज़्यादा प्रेम और स्नेह दिया है। पिछली बार हमने शुरुआत की थी लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड 2022 में हमने बैच चलाया था, और जिसके अंदर नैना सैनी जो है वो राजस्थान के अंदर क्या निकला है भाई, थर्ड रैंक इन्होंने निकाला था। और पिछले साल हमने 120 लोगों का सिलेक्शन दिया है। बहुत सारे लोग जो हैं बड़ी बड़ी बातें कहते हैं, बड़े बड़े फेंकते हैं कि हमने 300 सिलेक्शन दिए हैं, हमने 200 सिलेक्शन दिए हैं, लेकिन हमें किसी प्रकार का फेंकने की जरूरत नहीं है। हम जो आपके सामने है वही डाटा है, ध्यान रखना। 120 प्लस लोगों को हमारे यहाँ से सिलेक्शन हुआ है और ये लोग अभी राजस्थान थर्ड ग्रेड के अंदर लग चुके हैं दोस्तों। तो जो भी विद्यार्थी नए हैं और राजस्थान सेकंड ग्रेड की तैयारी करना चाहते हैं तो जल्द हम अगले कुछ ही दिनों के अंदर लाइव क्लास शुरू करने वाले हैं दोस्तों। और जो विद्यार्थी ऑफलाइन और जो विद्यार्थी ऑफलाइन की बात कर रहे हैं तो ऑफलाइन का बैच जो है शुरू नहीं करने वाले दोस्तों, क्योंकि हम जो है लाइव क्लास ऐप के अंदर शुरू करने वाले हैं। तो अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। Thank you very much.
इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।